तो तो टोड़े आई विल टीच यू अबाउट मैट एंड आवर कोश्चन इस कोश्चन नमर 13 सो सुडेंट्स मैं आपको बता दूं कि आज मैं आपको कोश्चन नमर 13 कराऊंगा मैट का फिर्स चेयर की अकोर्डिक डू सिंद बोर्ड तो अब मैं आपसे वीडियो करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्क्राइब जरूर करें और बैल आइकन को जरूर हिट करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिल सके तो इंशालला मैं पूरी कोई करूंगा कि आपको पूरी मैट कम्ली हुआ तो अब इस्टाट कर लेते हैं सबसे पहले जो हमारा कोश्चन है ए यूनियन भी बराबर होगा एक ए इसको हमें साबित करना है कि ए यूनियन भी एक्वल टू ए वो बराबर होगा इस वाली वेलियों के ए कॉम्प्लिमेंट इंटर सेक्शन बी कॉम्प्लिमेंट इ हैं तो आपको समझ में आए था कि हर चीज़ के लिए करूँगा तो देखें सबसे मेरे सॉल्फ कर डाल देता हूं मैं देखें ए यूनियन भी क्या लिखा हुआ है ए यूनियन भी बराबर है एक है मैं एक चीज़ लिखूँगा कि मैं लिखूँगा कि टेकिंग कॉम्प् और बोट साइड शॉर्ट कट में रिखाए सभी है तो देखें यह बन जाएगा कुछ इस तरीके से आपको नदर आएगा ए यूनियन बी का कॉम्प्लिमेंट होल कॉम्प्लिमेंट हमने पढ़ा था किसमें पढ़ा था डी मॉर्गन स्लों में पढ़ा था क्या पढ़ा था कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लिमेंट बराबर होता है ए कॉम्प्लिमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लिमेंट के पढ़ा था नहीं पढ़ा तो यहां मैं आपको polymer के सामने बठा जिदा और यह देखें यह देखें गूर करिए देख्यू राड़ा देंक हो यह क्या गावा है देख सकते हैं आप लोग तो यही यह यही पूरूव है कि आपके सामने में प्रूव भी बठा दिया का सा तो मैं यहां लिख सकता हूँ, तो मैं लिख जाता हूँ, देखें भई, अब क्या है, कि मैं इस जगा पर लिख सकता हूँ, A compliment, intersection, B compliment, equal to A compliment, प्रूव हो गया, प्रूव हो गया, तो यहां मैं एक identity आपको डालनी पड़ेगी, जो मैं बता रहा हूँ, लिख दीजिएगा, यह helpful रही है अब के लिए, क्या लिखेंगे, कि A union, B का whole compliment बराबर होता है, A compliment and B compliment के, लिख जएना, या तो ऐसे लिख जएना कि according to do Morgan's law, A union, B का whole compliment बराबर होता है, A compliment, intersection, B compliment, ऐसे भी लिख सकते हैं, तो यह सवाल यह solve होगिया है, verify करना था, यह इसके बराबर आ चुका है, सवाल solve, चलते हैं, next question की तरफ फटावर लिख वा जिता हूँ आपको, next question, next question हमारे बाद दिया वाइनान है, कि A and B, A intersection, B, second question यहां कर आ रहा हूँ, तो A intersection, B, बराबर होगा, A intersection, B, बराबर होगा, A के, और लिखा वाए है कि यह, यह बराबर होना जाए, A compliment, union, B compliment, equal to A compliment, तो this is our question, and now I am going to solve it, so are you ready, so that can start it, so, देखे, सबसे पहले हम लोग, सबसे पहले कांग क्या होता है मैत के अंदर, solve लिखना होता है, सही है, solve के बाद, इसको solve कर लें फटा फट, टेखे, A and B equal to A, इसके पूरे के अपपर क्या करेंगे, compliment, लेकि सबसे पहले, इसको एक दफ़ा उतार लीजिएगा, जब इसको एक दफ़ा उतार लें, तो इसके बाद, आप लोगों को क्या करना है, यहां लिखना है, taking compliment, taking compliment on both side, यह लिखेंगे, चलें, तो यहां पर क्या बन जाएगा, यह, intersection, B का whole compliment equal to A, दूसरा method बताया था आपको, बूल गा है, तो मैं लिखता हूँ, according to, short में लिखा है, according to A, according to D Morgan's law, according to D Morgan's law, क्या होता है, A and B का whole compliment बराबर होता है, A compliment, union, B compliment के, याद रख लीजिए, तो यहां मैं put करता हूँ, A compliment, union, B compliment, बराबर होगा, A compliment के, this is our action, proof करना था, कर दिया, सवाल end, खतम, हमने solve कर दिया, तो कितना असान था, सिर्फ concept पर गोड़ करना है, कि इनके अपर compliment लगाना है, तो चलते हैं, अपने next question के उपर, question number, अब हम करेंगे 40, तो मैं देख लेता हूँ, रुक जाएं, तो आप यहां पर question number 14 है, सही है, question number 14 में सवाल लिखता हूँ, ताकि आपको time waste, तो students, मैंने सवाल लिख दिया है, अब हम जा रहे हैं, solve करने सवाल को, तो मैं एक बात बना दूँ सवाल शुरू करने से पहले, कि मैं अब सारे सवाल नहीं कराओंगा इसके, सिर्फ इसके अदर चार सवाल है, question number 14 में इन में से 2 कराओंगा, जो मुझे hard लगता है, वही, पहला वाला सवाल है, इसके वाद चार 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 दो, ताकि वह hard लग रहा है, तरीका सबका एक होता है, यह बात अपने जहन में रखनी है, कोईश करूँगा तीनी करा दो, ताकि आपको idea हो जाएं, तो आगे जो इसके verify वाले ना, वह एक दो कराऊँगा, सभी है, क्योंकि वह बहुत सारे हैं, वह आप खुद practice करेंगे, अगर ना हो, तो आप मुझे एक और सब पर वापता कर सकते हैं, वहाँ मैं आपको solve बेज़ जूँगा तस्वीर हैं, तो अभी start करते हैं, इसको solve करना फटा फट, देखें भाई, देखें, A multiply by B union C, जब भी ऐसा सवाल आए ना, आप लगों के पास, जब भी, तो सबसे पहले इस B union C को solve करना है, किसको solve करना है, B union C, B union C आपको पता है किसे solve करना है, सबसे पहले solve का निशान लगा देते हैं, कि solve करना है, तो पहले सबसे पहले find out करना है, कि सबसे पहले सवाल उतारीएगा, क्या उतारीएगा, सवाल, सवाल क्या है, A multiply by B union C, यही है, तो B union C को मालूँ करना है, फटा-फट, B union C, देखें, B union C क्या होगा, पहले सबसे पहले B का side लिखना पड़ेगा, B का side क्या है, B का side है 3 और 4, you can see that, 3 और 4, union का निशान लगाएगे, union निकालना है, सही है, उसके बाद union के बाद देखें, union के बाद देखेंगे, तो यहाँ पर C निकालना है, C के ना कितने element है, 2, C और F, C और F को यहाँ पूट करते हैं, फटा फट, बन गया, union में क्या करते हैं, एक साथ मिलाके, एक में रिख देते हैं, तो B union C हमारा जो निकलता है, वो निकलेगा, 3, 4, C, F, यह हमारा निकल गया, B union C, अब इसको A multiply, बन जाएगा, बन जाएगा, A की value क्या है, A की value हमारा पास, 2 और 3 है, A का सेट की value है, element हमारा पास, 2 और 3 है, उसको multiply करवाना है, किस से है, B union C, B union C की value क्या है, 3, 4, C, F, 3, 4, C, F, solve कर देता है, फटा फटा फट, देखें, कि यह बन जाएगा, पहले 2, 3 से होगा, यहां लिख जाएगा है, 2 और 3, उसके बाद, 2, 4 से होगा, उसके बाद, 2, C से होगा, उसके बाद, 2, F से होगा, इसी तरीके देता है, उसके बाद, 3, B थworking ठीहन से होगा देख रहा है करना है दियान से करना है उसके भाद 3 होगा तर च पाद 3 सी से होगा इन जब खर थी एफ से होगा joy ट्री आप से होगा और ये बरेक टिलो तो यह हमारा अनसर आया Раз कर चलते एंगा question की तरफ according to me you can see that here so I am solving the question here so our next question is according to me दूसरा वाला देकें दूसरा वाला जो इसका सवाल है वो है a multiply by b intersection c मतलब क्या है सिर्व you union की जगा intersection आगिया solve वैसे करना है पहले b intersection c निका लेंगे फिर में लाया करेंगे तो वो दूसरा वाला मुचे करना की जड़रा थाइये तीसरा वाला जिस सवाल है उसको करा दूंगा तो चोता वाला खुदी हो जाएगा तो तो तीसरा वाला कहा जाए तो छोता वाला कहा है तो intersection अब भी आपको समझ में आ जाएगा और तो मैं कोपी रखता हूं सवाल दाल देता हूं फटापर आद के आद आपके सामने तो यहां देखते हैं कोश्चन नमबर कोंदा करेंगे 4 कोश्चन नमबर 4 करेंगे तो कोश्चन नमबर 4 क्या है A multiply by B A multiply by B इसके बाद intersection है और A multiply by C क्या लिगा हुआ है A multiply by C यह कोश्चन है यह कोश्चन है अब हम इसको solve करेंगे बुल्कु कोई कबराने वाली बात दीए सबसे पहले हम A multiply by B निकालेंगे फिर A multiply by C निकालेंगे फिर इनका intersection निकालेंगे कोई मुश्किल बात नहीं है फटाफट solve कर लेते हैं इसको भी तो solve लगा दे है फटाफट तो देखे है A multiply by B निकालते हैं सबसे पहले सवाल उतार लिए अगर है math का rule है सवाल पहले उतारा करें फिर आगे solve करा करें A multiply by C है अब A multiply by B find out करेंगे A multiply by B तो यह find out करने के लिए क्या करेंगे दोनों की element मतलब यह A के कितने है टू और ठीरी तो टू और ठीरी या इसके element या member भी बोल सकते हैं पहली वीडियो में बताया था उसके बाद हमें इसका multiplication निकालना है और यह product निकालना है तो देख लेते हैं B यह ना B के element लिए कितने ह 4 है 3 और 4 देखें multiply का rule है पहले 2 से फिर 2 उससे तो यहां पर A multiply by B की जो value निकलती है मैं आपके सामने निकालता हूं तो 2 पहले multiply होगा 3 से 2,3 उसके बाद 2 multiply होगा 4 से 2,4 उसके बाद 2 multiply 3 multiply होगा 3 से उसके बाद 3 multiply होगा किस से 4 से तो यह हमारा बन गया क्या बन गया A multiply by B निकल गया अब निकालेंगे क्या A multiply by C बुलकुल से ए multiply by C तो यहां पर यहां पर यहां गया A की value वही रहेगी 2 और 3 बुलकुल वही रहेगी उसके बाद multiply होगा C से C का side की value क्या है? element क्या है? C और F तो put कर देते हैं फटाफट C और F solve कर देते हैं फटाफट देखें A multiply by C की जो value निकलेगी तो 2 पहले होगा C से तो 2, C फिर कॉमा फिर 2, F ऐसे लिखना है 2, C 2, F ऐसे लिखने का तरीका याद रखिए गास तरीके को फिर कॉमा डाल गए अब ठिरी की बारी 3 के साथ C उसके बाद 3 के साथ F math का rule है भाई ये तो आप आम multiplication भी करते हैं दो bracket के तरी ब्यान में तो एक को दोनों से करते हैं फिर एक को दोनों से करते हैं वही सिस्था में फिर 2 को फिर दोनों से करना पड़ेगा 3 को भी दोनों से करना पड़ेगा सेम तो है कोई मिश्किल नहीं है दोनों की value आ गई इनका intersection निकालते हैं क्या निकालना है अब intersection जैसा कि हमें बोला गया है देखें A multiply by B तो देखें A multiply by की जो value आई है हमारे पास वो आई है 2,3 2,4 सही है 3,3 और 3,4 यह आई है तो अब हम क्या करेंगे A multiply by भी हो गया यह bracket में रख दो क्या रख दो इनका intersection निकालेंगे तो आगे आप इसका कौन से element पुट करूँगा A multiply by C वाले तो A multiply by C वाले यह वह लिए 2,C तो फिर 2,F आगे चलते रहेंगे उसके बाद होगा 3,C और 3,F अब जाएगे बाई कोई मुश्किल बात नहीं है मैं बोलता हूँ कोई मुश्किल बात नहीं intersection में करते क्या है intersection में हम करते है कि same दोनों bracket में अगर जो भी C same होगी हम उसको उतार देंगे बस तो अब हमें गोर करना है इसके उपर कि इसके अंदर क्या same है देखें 2,3 और आगे बाले बेकेट में देखें तो 2,C है चाहिए ज़र से देखें तो इधर से देखें 2,2,F नहीं है 3,C यहां पर भी नहीं है 3,F तो इसका मतलब पता क्या है इसमें कुछ भी common नहीं आएगा क्या नहीं आएगा जब common नहीं आएगा न तो हब यह null set बन गया क्या बन जाएगा यह सीदा सीदा क्या बोलेंगा इसको तो यह जो हमारा answer आएगा वो आएगा या तो मैं ऐसे लिख दूँगा से रफोर से क्या लिख दूँगा null set answer क्या है null set solve हो गा है tension खतम तो एक बात और कर दूँ question number 15 में हमारे पास एक question दिये वे 15 question number 14 से देखना हमारे को जो भी उसके set है न set a और b सही है तो हमें बताना है इसको verify करके question number 14 के जो set है a b c लिखी भी है value अब यह जो हमारे एक दो तीन जितने भी सवाल है इनको solve करना है with the help of set a b c इसके अंदर value put करें बिल्कुल सेम काम होगा करके देखेगा solve करके देखेगा बहुत असान है आप बहुत बोलेंगे आपकी प्रैक्टिस होगी अच्छी तो आपको पते चलेगा कैसे करने तो मैं एक दो सवाल कराने का सोच रहा हूं को करवा देता हूं सारी ऐसी है आसान है कोई मुश्किल तो नहीं है इसके अंदर तो मैं करवा ही देता हूं तो मैं पहले इसको rough करता हूं स्टुडेंट्स आप बात कर लेते हैं question number 15 के बारे में question number 15 में वही चीज़े वही शेट इसके वालों के question number 14 में थे जिनकी value 2 और 3 और B की value set की 3 और 4 थी अब यहां पर मैंने जो एहम सवाल थे जो मुझे लग राता करवा दूँ तो मैंने लिख दी है कॉंपलीमेंट वाला कोई सवाल नहीं जबिए मैंने universal set की value नहीं लिखी अब यहां A-B intersection B बराबर है नहीं सेट के यह प्रूफ करना है left hand side पर काम करेंगे तो right hand side आनी चाहिए इसी तरीके देख सकते हैं यह वाला सवाल है इसको बता दूँ करना है तो पहले शुरूबात करते हैं इससे whatever solve करते हैं सबसे पहले solve लगाना है जो मैंने बताया था solve और इसके बाद सवाल को उतार दें A-B intersection B बराबर होगा ओ सोरी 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 एक काम करिएगा सबसे पहले side ले लिए जागा क्या ले लिएगा side तो मैं अभी taking left hand side कौनसी ले रहा हूँ? left hand side क्योंकर right hand side पर काम नहीं है taking left hand side तो यहाँ पर left hand side पर क्या है A-B intersection B यही है A-B को solve कर लेता है फटाफट A-B बराबर होगा A set की वे लिए है 2, 3 elements सही है 2 trees के element है B set के element कितने है 3 और 4 3 से 3 कड़ गया मैं आपको शुरू किये बात में शुरू वारे वीडियोस में भी बताया था कि हम सिर्फ और सिर्फ पहले वारे set की value लिखेंगे बाकि B वाले set को कुछ भी बज़्या है वो हमारा तालुक नहीं है सिर्फ आपको पहले वारे set की value लिखनी है तो इस बात को याद में रखे काम करिएगा A माइनस B की value क्या ही है 2 आई है यही आई है और जब इसका intersection निकाले जाएगा B से तो B की हमारे set की value 3 और 4 तो यह बताएं जब मैं इन डोनों के बीच का intersection निकालूंगा तो क्या आएगा खुश सोचें क्या आएगा क्या आएगा बताएं आएगा मैं आपको पहले भी पता चुका हूँ कुछ भी सेम नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ निल सेट तो यहां लिख दीजिए गाएगा एड में left hand side equal to right hand side प्रूवड प्रूपर सब्सेट के बारे में अब चलते हैं अपने next question पर जो लिखावा है सबसे पहले इस question का solve लिख जाते हैं फट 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 देखें सबसे पहले a and b की value निकालेंगे intersection b की और a union b की value निकालेंगे a की value तो है न है देखें और यह चीज लगी वे यह जो यू बनावा है पहली वीडियो में बता चुक्क हूँ दूसरी वीडियो में आपको proper subset के बारे में पूरी details से पढ़ाया है कि proper subset कब होता है और वह अभी फिट से एक दफ़र revision करा हुआ लेकि value आने के पाद अभी नहीं देखें सबसे पहले a and b की value find out कर लेते हैं तो सवाल पहले उतालूँगा मैं a and intersection b यह a a union b सही है a intersection b की value निकलेगी अभी जेख लेते हैं क्या निकलती है तो a intersection b की value a 2 और 3 है सही है उसके बाद हमारा intersection निकलेगा b b की value क्या है 3 और 4 है common common 3 है तो a intersection b की जो value हमारे पास आईगी वो सिर्फ और सिर्फ 3 होगी उसके बाद a union b की value तो a union b की value मैं आपको डारेक्ट बता रहा हूं solve नहीं कर रहा हूं क्यों क्यों मैं solve नहीं कर रहा हूं एक दफ़ा मैंने solve कर लिया अब आप भी कुछ करें आपको लिख लेना क्या होता union का मतलब जो इस ब्रैकेट पर है जो इस ब्रैकेट पर है लिख देंगें लेकि सेम सेम को सिर्फ एक दफ़ा लिखना यह होता rule तो देखें बाई two three four क्या बनेगा two three और four डायरेक्ट कर रहा है लेकिन आप लोग डायरेक्ट मत करिएगा चल आगे देख लेते हैं इन दोनों की वेल्यों इसके अंदर पुट करतो बस a and b की वेल्यों क्या है सबसे पहले रुक जाए देखें a and b की वेल्यों हमारे पाद आए है रूट three क्या यह है रूट three उसके बाद हमारे पास एक ब्रैकेट है यह आता है यू प्रापर सबसेट का साइंगे a a की वेल्यों क्या है two or three क्या है two or three तो तो त्री उसके बाद फिर यह साइंग है उसके बाद फिर किसके लिए निकालनी है ए यूनियन भी ए यूनियन भी की वेल्यू क्या है टू थ्री फोर अब मैं आपको थोड़ा डीनेल में बढ़ाता हूं कि अंसर है हमारा कैसे अब थोड़ा दिहान से सुनने के वाली बा इसका प्रोपर सबसदान है तो इसका मतलब है कि डी जो इसका भी प्रॉपरस अबस्देड है है सम्झी है कैसे हैm है रूट को इसका प्रोपरस अबसेड यहातने है नहीं समझ हुआं meille कन्फीज होगा है जिकम हमारे चर्थ होदा है कि हुड़ बहना बात कि या दौनों आ हमारे पास एक A set है जिसमें 1,2,3 यह elements हैं तो यह इसी तरीके दे एक B set है जिसके लिए 1,2,3 सेम है तो हुझे हम यह बोल सकते हैं कि A subset B का यह B subset A का सेम element है अब हम लोग confusion में subset बोल सकते हैं लेकिन इस को हम यह नहीं बोल सकते हैं कि A proper subset हो का B का क्यों कि दोनों के अंदर सेम element है proper subset के लिए requirement होती है कि A के अंदर या एक element जाता हो या B के अंदर एक element जाता हो क्या मतलब ये है कि A proper subset है B का समझे है मैं पता क्या tambah कि A proper abstuset है B का ऐसे लेखुआ मैं समझे माई मैं तो इसका मतलब के यॉसरे उप्रॉपर्र सबसेट है क्योंके THREE इसमें है और इसमें भी 3 है जबके एक जादा है तो प्रॉपर सबसेट अब यह देक है तूतरी शर्ड टूतरी यह है इसका सफेड है यह त४र को कोई कंफीजन ने अब ने होगी क्योंकि पुल्ड डिटेल से बता नहीं है है कई मिभी अब छलते हैं अपने आखरी कोश्टे नमर 16のath今 पर फिडिय यह हमारी 1st 1.1 exercise complete हो जाएगी सवाल के बाद फिर हम नए exercise सुरू करेंगे अगले अफ़ते तो फटावट इस सवाल को देख लें तो तीनी सवाल ते इस exercise के अंदर तो फटावट शुरुआत कर लेते हैं फटावट तो यह बोल रहे है के a union b पराबर होगा a union bracket a complement intersection b का bracket को close कर देंगे तो यहां पर आपको side select करनी होती है तो a union b कोई काम नहीं है गलती से भी सिलेक्ट नहीं करेंगा तो सबसे पहले तो मैं solve कर निचान डालूँगा तो सबसे पहले मैं लोगँगा taking right hand side यह लेनी है आपको उसके बाद सवाल को एक दफार रिपीट कर देना है तो a compliment intersection b compliment यही सवाल है अब यह सवाल है तो आप यहां से सुनिएगा बात को देखें यह सवाल में लिखनी है अब यहां से एक property लगेगी by distributive law तो यह लोग आपको शायद मैंने नहीं पढ़ाया हो तो आप समझ लीजेगा भी पढ़ा जाता हूँ by distributive law यह बोलता है कि a u a compliment intersection b बराबर होता है a u a compliment के bracket intersection a union b के bracket तो इसके बराबर होता है तो मैं लिख जाता हूँ के a union a compliment का bracket उसके बाद intersection a union b सही है अब यहां एक property लगती है के a union a compliment किसके बराबर है सही है a union b को तो छोड़ दो कोई काम नहीं इसका लेकिन यहां कुछ लग रहा है मैं आपको सामने आगा बढ़ाता हूँ यहां कुछ लगने वाला है क्या लगने वाला है दिमाग पर दो डाले याद आ जाएगा देखें a union a compliment a compliment का मतलब है कि universal में से a को माइनस कर दो तो दिमाग पर दो डालो तो b बचेगा क्योंकि universal में a b होता समझ लो suppose कर लो b बचेगा तो a union b जब यह दोनों a union b a bracket a के elements और b के elements हमारे सवाल में दिखावाए है a and b बनाते हैं एक universal तो मतलब a compliment का हटाने के बाद u में से a को माइनस कर दिया b बच गया तो a union b निकालेंगे वो किसके बराबर आएगा universal के बराबर according to the question सवाल के मताबिक तो यहां put कर दखते हैं यह कर दीजिए का पहले a union a compliment बराबर होगा किसके यू के तो यहां मैं put कर दूँगा यू है यू उसके पाद intersection a union b है अब फिर confusion वाली बात आए भाई अब तो फिर confusion किसे भाई देखें a union b निकालो क्या निकालो a union b बना रहे है यूनिवर्सल है यह इन बी मिलके क्या बना रहे है यूनिवर्सल देखें a और भी मिला दिया यूनिवर्सल अब union यूनिवर्सल में से intersection लेना है यूनिवर्सल का ही तो यू में घो element होगे वो भी तो इसी उ में होगे तो इसकी जगा में सिर्फ और सिर्श भासिट ऊंगा ten लिख सकता हूँ ठाइए तो मैं लेर ले लॉक दो वह हमारा क्या हो गया left hand side equal to right राइट हैंड साइड प्रूफ पो सोरी राइड साइड एकॉल टू लेफ्ट हैंड साइड यह लिख जयता हूं तो कि हमने राइड हैंड साइड से शुरू करा तो यहां गया प्रूफ कि फिर एक दफ़ा समझारू है एंड वाला थोड़ा चंफ्यूज करा होगा हमारे कोश्चन के मताबिक के एड बना रहे हैं सब्सेट सब्सेट किसके यूनिवर्सल की खुश्च उकर्ते हूं यूनियं में क्या करते हैं एक ऐलिमेंट चौभी एलिमेंट को जमा करके लिखत तरह यहां पर यूनिवर्सल नहीं दिखना क्योंकि हमारा को प्रूफ करना है यूनियन भी यूनियन भी मिला करको यूनिवर्सल बन रहे हैं बात तो वही है तो उल्थ वग्या फटा पर जल्द यल्लिए से सॉल कर लेते हैं तो बहुंत स्वाइट कर लें कुश्च नमबर हमें पता है मुझे पता है आपको समझा जाता हूं क्या है देखिए बाइ डिस्ट्रिब्यूटिफ लो और यह हमसे बोलता है कि एंटर्सेक्शन बी का यूनियन बराबर होगा ए कॉंपलिमेंट बराबर होगा यह पूरी वैलियो बराबर होगा बी मंटिप्लाइब बाइ ए यूनियन ए के कॉंपलिमेंट के यह किया है का बाइ यह कंडिशन है अब यह कंडिशन को मैं फुट करूंगा तो यह देखिए बी एंट ए यूनियन ए कॉंपलिमेंट रही है ए यूनियन ए कॉंपलिमेंट लिख ज़ता हूं किसके बराबर होता है ए कॉंप्लिमंट बराबर होगा दें ए युनिंएन का मतलब क्या होता है यू माइनस विमें से को माइनस करोगो भी बचेगा ए यूनियन भी किसके बराबर है यू के तो यह आ गिया यू कि आ गिया यू तो देखके हम스트 कर थाको देरा हुए उनिवर्सल के बाप यह उनिवर्सल के बाप नहीं होगा और इंटर्सक्शन सेम सेम वाले लिखते हैं तो मतलब बीज सेड़ा जाएगा तो मैं यह लिख सकता हूं यह किसके बरापर हो गया बी के तो यह प्रूव हो गया ना क्या हो गया के राइट हैंड साइट इक्वाल टू लेफ्ट हैंड साइट प्रूव है इंट्रेक्शन में सेम से वाले लेते हैं यूंइवर्सल ऑन्हें कि अदर क्या है यूंइवर्सल के अंदर ऑभी है बी यह जब हमाँ आपके भी से मारे चलते हैं झाल है Сब्सैट है कि यहां आदा इसको solve करेंगे हमें इसके बराबर लाना क्या इसको solve करेंगे इसके बराबर लाना चाहिए करदेद्र बड़ पर solve देखें a union a complement and intersection b सही है अब यहां भी वही condition है जो यहां थी यही है यही लही है by distributive law by distributive law क्या बोला था a union a complement intersection b बराबर होगा अब यहां लिखा वारा लिख लाता है a union a complement के intersection a union b के है यही है union a complement है union b सही है अब इसी को हम यहां पुट कर देंगे तो a union a complement किसके बराबर होगा a union b के है इसके मताबक a complement किसके बराबर होगा a union a complement बराबर होगा युनिवर्सल के अभी समझाया था रिमांड करेंगे देख लिए कैसे हैं तो मैंने समझा दिया था तो यहां पुट करेंगे union universal उसके बाद intersection a union b को एए union b का मतलब क्या है universal है अभी तो बताया था क्या है universal क्या है universal अगर हमें इस condition को प्रूफ करना है ना इस condition को इस के a subset है b का तो condition पता क्या बनेगी तो मैं पहले इसको solve करता हूँ फिर समझाता हूँ देख यूनिवर्सल में से हम universal का कॉमल लेंगे तो वाफिस a union भी आ जाएगा कुछ गलत कह रहा हूं क्या यहां भी यह कर रहा था कर रहा था यह कर रहा था देखें अब condition क्या है कि यह बोल रहे है कि यह subset subset का मतलब पता क्या है जब हम a union b निकालेंगे ना तो हमारे पास पता क्या आएगा बी आएगा क्यूंकि a subset subset B का मतलब बी में से रिकला है तो बी के बरावर होना चाहिए तो बी आ गया तो यह कंडिशन है समझना है और यह हमारे को प्रूफ करना पड़ेगा और यही चीज किसके बरावर होगी यह subset B का तो यह पूरी चीज ऐसे बनती है देखें यह union भी आ गया union भी आ गया तो य यह union B किसके बरावर होगा दीग है तो यह आगया अंसर तो बस आच की वीडियो में यही था वीडियो चलेगी हो तो लाइक जरू करिएगा चैनल को सब्क्राब करना ना भूलिएगा बैल आइकन को जरूर रिट करिएगा कि मेरे नहीं आने वाली वीडियो को नोटिफिक